इसमें हम लोग 2016 और एक 2015 का सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो इंटीजर टाइप पूछे जाते हैं उसको हम लोग पिक कर रहे हैं जेई एडवांस के। तो शुरू करते हैं वन बाय वन। कह रहे हैं कि मोनोब्रोमिनेशन रिएक्शन है। इन मोनोब्रोमिनेशन रिएक्शन ये दे दिया, यानी एक ब्रोमीन लगाना है। The number of possible chiral product is, chiral products हमें का नंबर बताना है, यानी जो ऑप्टिकली एक्टिव है। यहाँ पे एरो पे B R two one mole लिखा हुआ है जो कि ठीक से नहीं दिख रहा है, बट मैंने रीड करके बता दिया। ये कह रहा है इनेंशियोमेरिकली प्योर। इनेंशियोमेरिकली प्योर का मतलब होता है, देखो ये जैसे ये कायरल है तो कायरल के तो दो फॉर्म हो सकते हैं, इट मे बी डेक्स्ट्रो या मतलब डेक्स्ट्रो लिवो आप ले सकते हो या आर एस लिख सकते हो, जो तुम्हारी मर्जी है। तो मैं आर एस लिखता हूँ। तो ये कायरल है तो इसका मतलब ये आर हो सकता है या आर का मिरर इमेज एस हो सकता है, डेक्स्ट्रो हो सकता है या लीवो फॉर्म हो सकता है। तो इसने कहा किसी एक फॉर्म को ही लेना है। तो इनेंशियोमेरिकली प्योर का मतलब चाहे तो ये है या ये है, दोनों एक साथ नहीं है। तो मैं इसको ले लेता हूँ कि लेट इसके रिस्पेक्ट में जो कॉन्फ़िगरेशन है से इट इज़ आर। तो अब शुरू करते हैं। तो पहला कहाँ कहाँ से एच हट सकता है, तो एच यहाँ से भी हट सकता है, एच यहाँ से भी हट सकता है, एच यहाँ से भी हट सकता है, यहाँ से भी हट सकता है और यहाँ से भी हट सकता है। तो इतने तो स्ट्रक्चरल आएंगे। तो वन बाय वन फॉर्म करते हैं हम। Let us start. सबसे पहला एच बी आर, ये रहा सी एच टू, ये रहा सी एच टू, मैंने ऊपर की तरफ करके लिख देता हूँ, ये C H three, C H two, C H two, C H three और ये आ गया C H two B R. पहला इसके रिस्पेक्ट में आर है तो मैंने इसको आर वन कर देता हूँ मैं, आर वन आर वन इसको, ठीक है, ये आर वन है। दूसरा case C H three, C H two, एक और सी एच टू, फिर ये जिस पे बी आर था उसके एच को हटा के मैंने बी आर लगाया और सी एच थ्री। अब इसमें कोई कायरल नहीं रहा, ठीक है, तो ये हो गया नॉन कायरल। दूसरा, तीसरा, अब इस पे जाए, इस वाले पे, यानी यहाँ पे अब मेरे को रखना है, तो मैं नीचे से शुरू करता हूँ सी एच थ्री, और ये तो रह गया सी एच और ये बी आर, ऊपर में जा रहे हैं सी एच बी आर और ये सी एच टू और ये सी एच थ्री। अब देखो यहाँ पे दो कायरल आ गए, ये, ये हमारी तरफ से बना। वेल, इसके बारे में तो एग्जामिनर ने बताया है कि this is R one, enantiomerically pure है, कुछ नहीं कर सकते हो। हाँ, ये एक नया कायरल बना है, तो यहाँ पे तो दोनों फॉर्म बनेंगे, it may be R two और एस टू। टू इसीलिए मैंने सफिक्स में लगाया क्योंकि ये जो, ये जो कार्बन है और इस कार्बन में फ़र्क है, इसके चार ग्रुप और इसके चार ग्रुप अलग अलग है, तो इसलिए इसका जो आर होगा उसके आर से अलग होगा, तो अलग दिखाने के लिए मैंने इसके सफिक्स में आर वन और उसमें are to लगा दिया। तब कितने कॉम्बिनेशन हो सकते हैं? आप कह सकते हो कि ये आर वन हो और ये are to हो जाए, और ऐसा भी हो सकता है कि ये आर वन हो और ये एस टू हो जाए, यानी दो कॉम्बिनेशन बनेंगे इसमें, एक आर वन are to और दूसरा आर वन और एस टू, क्योंकि आर वन तो आर वन ही रहेगा।
वो पहले ही बता दिया एनेंशियोमेरिकली प्योर है। हाँ, ऊपर जो हमने बनाया है वो आर टू बन सकता है, तो जब आर टू बनेगा तो आर वन आर टू एक प्रोडक्ट आएगा, ऊपर एस टू भी बन सकता है तो आर वन एस टू दूसरा प्रोडक्ट आएगा। और इस केस में दो आ रहे हैं एंड बोथ आर कायरल, ये भी कायरल ये भी कायरल। नेक्स्ट अब आते हैं अगला, अब और ऊपर जा रहे हैं तो ये सी एच थ्री रेड से करते हैं, C H three C H B R H, और ऊपर ये तो सी एच टू, अब इस पे लगा रहे हैं C H B R C H three. अब इसमें जब हम करें तो ये कायरल है और ये कायरल है, इसको तो हमें आर वन क्योंकि पहले ही एनेंशियोमेरिकली प्योर है। अब देखो ये जो कार्बन है, ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन दोनों आइडेंटिकल हैं, क्योंकि इसके चार ग्रुप और इसके चार ग्रुप सेम है। देखो कैसे, इस पे सी एच थ्री है तो इस पे भी सी एच थ्री है, इस पे बी आर है तो इस पे भी बी आर है, इस पे एच है तो इस पे भी एच है, और इस पे ये सी एच टू है तो वो दोनों पे ही है। तो इसीलिए दोनों जो हो गए कायरल हैं और दोनों आइडेंटिकल कायरल हैं। तो इसका मतलब इसके रिस्पेक्ट में भी आर एस बनेगा, लेकिन इसके आर एस को मुझे आर वन और एस वन ही कहना होगा, क्योंकि ऑलरेडी आर वन डिफाइंड हो चुका है। तो ये और वो कार्बन सेम है, तो अगर इसका आर को आर वन कह रहे हैं तो उसके आर को भी आर वन कहना होगा बिकॉज ऑफ द आइडेंटिकलिटी। अब इसमें भी दो प्रोडक्ट बनेंगे, इसके साथ लगे और इसके साथ लगे, यानी एक आर वन हो जाए, दूसरा भी आर वन, पहला वाला आर वन क्योंकि एनेंशियोमेरिकली प्योर है उस पर तो कोई चॉइस ही नहीं है, लेकिन दूसरा वाला एस वन हो जाए। तो ये दो बनेंगे, उसमें से ये मीज़ो है। क्यों मीज़ो है मैं बता रहा हूँ। मीज़ो का मतलब ऑप्टिकली इनएक्टिव, ऑप्टिकली इनएक्टिव यानी कायरल नहीं रहा। क्यों? क्योंकि अगर इसका मिरर इमेज लोगे, आर वन एस वन का के सामने मिरर रख दो तो आर वन का मिरर इमेज एस वन और एस वन का मिरर इमेज आर वन, तो ये देखो ये भी आर वन एस वन है और ये भी देखो आर वन एस वन ही बन गया, तो दोनों सेम हो गए। तो ऐसा कंपाउंड जिसका मिरर इमेज सुपर इम्पोजेबल हो जाए कायरल कार्बन होने के बावजूद, उसको हम कहते हैं मीज़ो, यानी वो ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया। तो ये ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया, वाइल ये अभी भी ऑप्टिकली एक्टिव है, क्योंकि आर वन और आर वन का मिरर इमेज इससे अलग आएगा, S one and S one आएगा। नेक्स्ट अब आते हैं, अब सबसे ऊपर टॉप पे उस पर लगाना है, तो C H three C H B R C H two C H two C H two और बी आर. इसमें तो सिर्फ यही कायरल है और ये अपने आप आर वन रहेगा। तो अब टोटल कितने कायरल हो गए इसको मैं हाईलाइट करता हूँ। ये एक कायरल, क्योंकि इसमें एक कायरल कार्बन है वो आर वन है, तो ऑप्टिकली एक्टिव हुआ। इसमें तो कोई कायरल है ही नहीं, इसके जो दोनों हैं ये दोनों ही कायरल हो गए। इसमें सिर्फ एक कायरल हुआ, दूसरा नॉन कायरल, और इसमें भी ये ऑप्टिकली एक्टिव है और उस ऑप्टिकल एक्टिव होने के कारण दूसरा वाला तो ऑप्टिकल एक्टिव नहीं है, ये भी कायरल हुआ। यानी हमारा जो आंसर आएगा ये वन ये दोनों टू, ये फिर वन और ये वन, यानी total five, will have a five compounds, five possible products, ठीक है, विच आर कायरल। ये इसका पूरा सोल्यूशन है। नेक्स्ट आते हैं, ये एक्वस डाइल्यूट के एम एन ओ फोर लिखा हुआ है, यहाँ पे जो लिखा हुआ है एक्वस डाइल्यूट के M N O four, Baeyer's reagent है। तो सबसे पहले इसने क्या किया, एच प्लस हीट किया है। तो एच प्लस हीट आपको पता है, अल्कोहल को एच प्लस हीट करोगे तो ई वन एलिमिनेशन होना है। तो मैं इसका मैकेनिज्म करता हूँ, आप एच प्लस ले लो, ये इधर और ये टूटेगा, इसके टूटते ही वी विल हैव कार्बोकैटायन, यहाँ पे प्लस आ गया, this is C H three, this is C H three, ये आ गया। इसके बाद वन टू मिथाइल शिफ्ट होगा, यहाँ से मिथाइल इधर जाएगा, one two M E shift, methyl shift हो गया। तो वन टू मिथाइल शिफ्ट होने के बाद ये सी एच थ्री यहाँ, ये सी एच थ्री यहाँ पे, और ये पॉजिटिव आ गया, दिस, राइट। और उसके बाद अब फिर से एलिमिनेशन होगा, और एलिमिनेशन होने के बाद एक और डबल बॉन्ड आ जाएगा। यही है ई वन एलिमिनेशन। अब एच प्लस दोबारा वहाँ से हटके यहाँ पे डबल बॉन्ड और ये फॉर्म हो गया। अब उसके बाद इसको बेयर्स रिएजेंट से ट्रीट कर रहा है। बेयर्स रिएजेंट का पहले मैं रोल बता देता हूँ। कोई भी एल्कीन अगर होगा, कोई भी एल्कीन, और इसको अगर आप बेयर्स रिएजेंट यानी एल्कलाइन के एम एन ओ फोर से ट्रीट कर दोगे तो ओ एच ओ एच लग जाएगा डबल बॉन्ड को ब्रेक करके, ओ एच एंड ओ एच लग जाएगा, यही रोल होता है। तो यहाँ पे भी जब आप इसको ट्रीट करोगे के एम एन ओ फोर से एल्कलाइन, तो दो जगह डबल बॉन्ड है, तो उन दोनों डबल बॉन्ड को ब्रेक करके आपको ओ एच ओ एच लगाना है। ये C H three C H three पहले से थे, अब ये ओ एच आ गया और ये ओ एच आ गया, एंड सिमिलरली इस साइड भी O H and O H will have two O H. तो पूछा गया है how many hydroxyl group is in Q, तो क्यू में ये रहा हमारा क्यू, क्यू में टोटल चार हाइड्रोक्साइल ग्रुप हो गए, एक दो तीन चार, so answer will be four. Okay, thank you, this much in this video.